Hello everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे हम Allahabad University non teaching post की। आप सबके एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है, कल है आपके एग्ज़ाम और नेक्स्ट डे यानी परसों भी है एग्ज़ाम थर्टी को। तो उम्मीद कर रहे हैं आप लोगों ने अपनी प्रैक्टिस अच्छे से की होगी और रिवीजन किया होगा जितना अभी तक आपने पढ़ा है। प्रैक्टिस रिवीजन करिए, चाहे जहाँ से करिए, करते रहिए, ठीक है, जब तक आपके एग्ज़ाम नहीं हो जाते। आइए हम बहुविकल्पीय प्रश्नों के माध्यम से इंग्लिश को प्रैक्टिस करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से रूल्स हैं जो कि आपको काम आने वाले हैं आपके एग्जाम में। MTS हो चाहे कोई भी पद हो, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट हो, सभी को इंग्लिश कंपलसरी है। नेक्स्ट आइए देखेंगे। आइए हम लोग एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करते चलें। फाइंड आउट करना है आपको एरर की किस पार्ट में जो है गलती है। इसमें ऑप्शन नंबर डी की जगह पे जैसे मतलब ए बी सी डी करके देता है, इसमें नंबरिंग है, क्योंकि आपको पता है कि मैंने ये खुद से टाइप करके नहीं बनाया है, मैंने आप लोगों के लिए क्वेश्चन कलेक्ट किए हैं जहाँ से आपको चीज़ें मैं जल्दी से समझा सकूँ, क्योंकि टाइपिंग में बहुत ज़्यादा समय लगेगा और आपके पास इतना वक्त है नहीं। तो आइए फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और फर्स्ट क्वेश्चन देखिए कि क्या दिया हुआ है। आप पहले सॉल्व कर लीजिएगा मुझसे, तो देखिएगा कितने क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर पा रहे हैं इसमें। देखेंगे देखेंगे तो पहला क्वेश्चन हमारा है twenty miles are a long way to walk. ये सेंटेंस है या नो एरर, आपको सेलेक्ट करना है कि कौन से पार्ट में गलती है, पार्ट एक, दो, तीन या चार, या नहीं है गलती तो आपको नो एरर बताना है। इसी तरीके से आपको एग्जाम में भी मिलता है, बस ऑप्शन आपको चार मिल जाते हैं ए बी सी डी। ये इस तरीके से हम प्रैक्टिस कर चुके हैं, मुझे नहीं लगता इसमें आपको कोई समस्या आएगी, ठीक है। तो आप बताइए इस सेंटेंस में गलती है या नहीं। अगर गलती नहीं है तो नो एरर, अगर गलती है तो बताइए किसमें गलती है। ए मतलब वन में टू या थ्री फोर किसमें गलती है। Twenty miles are a long way to walk. एक बात और, ये जो हम अभी क्वेश्चन कर रहे हैं, अगर आपको लगता है इसमें से कोई रूल आपको नहीं पता होंगे तो पेन कॉपी ले लीजिएगा, वहाँ पर अपने हैंड राइटिंग में थोड़ा मार्क कर लीजिएगा, बाद में उसको एक बार रिवीजन कर लीजिएगा कहाँ हमको नहीं आ रहा है। तो देखिए इस क्वेश्चन में के पार्ट टू में गलती है। पार्ट टू में क्या गलती है, यहाँ पे आर नहीं होगा, आर की जगह किसका प्रयोग होगा, इसका प्रयोग होगा। अब आप अगर आप इसको देख रहे होंगे तो आपको ये सही लग रहा होगा क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी लिखा है, आपको यहाँ प्लूरल समझ में आ रहा होगा तो लगा होगा कि आर तो बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन ये गलत है। आपने इंग्लिश में रूल पढ़े होंगे कुछ, जैसे देखिए ऑर्डिनल नंबर्स होते हैं और कार्डिनल नंबर होते हैं। ऑर्डिनल का मतलब होता है ऑर्डर, ऑर्डर फॉर्म में होते हैं, जैसे जैसे हम कहते हैं ना रैंकिंग के अकॉर्डिंग बढ़ते हैं, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ ऐसे बोलते हैं, तो ये ऑर्डर जो होते हैं ऑर्डर में होते हैं, ठीक है। और कार्डिनल नंबर्स क्या हो जाते हैं, जैसे वन टू थ्री फोर, ये सब जो हमारे होते हैं कार्डिनल्स नंबर होते हैं। तो ये जो हमारे दिए हैं कार्डिनल नंबर में आएगा ट्वेंटी, ठीक है। चूँकि यहाँ पे प्लूरल है इस वजह से यहाँ पे जो सब्जेक्ट हम प्रयोग करेंगे, यहाँ पर आर की जगह पे हम क्या यूज़ कर देंगे, यहाँ पर इसका प्रयोग करेंगे, आई एस, ठीक। ऑप्शन नंबर दो में गलती है, अब आप समझ गए होंगे कैसे गलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़िए और इसका आंसर दीजिए कि क्या सही है और क्या गलत है, बताइएगा। क्वेश्चन पढ़ते हैं हम देखिएगा, neither my wife nor my brother in law were able to help me in my work, no error. बताइए कहाँ गलती है। मैंने आपको जो है ब्रदर इन लॉ मतलब ये जो लॉज वाले प्रश्न आते हैं इसमें गलत त्रुटि कैसे होती है बताया था, और नाइदर और सॉरी नाइदर नॉर और और आइदर और इन सबसे बट ओनली बट ऑल्सो इन सबसे रिलेटेड मैंने आपको काफ़ी चीज़ें बताई थी पहले। अगर आपने पढ़ी होंगी तो बता सकते हैं कि इसमें गलती कहाँ आ रही है। तो देखिए अगर हम इसको पढ़ते हैं तो यहाँ पे जो लिखा है इसमें तो कोई गलती नहीं है, गलती कहाँ है इसमें भी आपके जो दिया हुआ है पार्ट थ्री, पार्ट थ्री में गलती है। पार्ट थ्री में गलती क्यों है, देखिए हम यहाँ पे देख रहे हैं नॉर, नॉर के साथ लगा है माई ब्रदर इन लॉ, तो ये जो माई ब्रदर इन लॉ है तो ये सिंगुलर है, तो यहाँ पर वर नहीं आएगा, यहाँ पर वाज का प्रयोग हो जाएगा। ठीक है, जब भी नाइदर आइदर कुछ भी लगा हो नॉर के बाद जो भी यहाँ पर यूज़ हो रहा होगा उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो चूंकि ब्रदर इन लॉ है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वास का प्रयोग होगा, वर का प्रयोग गलत हो जाएगा। तो आपको बताना है इस क्वेश्चन में क्या गलती है कि my sorry if my father approve I will go to Mumbai, no error. बताइए गलती है भी या नहीं है गलती। तो इसके पार्ट वन में गलती है, पार्ट वन में क्या गलती है, सॉरी इसके पार्ट वन में नहीं पार्ट टू में गलती है। पार्ट टू में क्या होगा, अप्रूव नहीं होगा, अप्रूव्स हो जाएगा, एस का प्रयोग यहाँ पर कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करिए। देखिए देखिए दिया हुआ है neither India nor Pakistan have yet Pakistan have yet acquired the capability of produce nuclear weapons या नो एरर। बताइए इसमें गलती है या नहीं। अभी जस्ट पहले जो हमने थर्ड वाले सेंटेंस को करेक्ट किया था, अगर उसको आपने ध्यान दिया होगा तो आप इसको सही कर लेंगे कहाँ गलती आ रही है। देखिए यहाँ पे नाइदर के साथ तो इसका पेयर जो नॉर लिखा है बिल्कुल करेक्ट है, इसके साथ इसी का प्रयोग होता है, लेकिन यहाँ पे गलती कहाँ पर है, देखिए यहाँ पाकिस्तान जो है सिंगुलर में है, लेकिन यहाँ पर हैव का प्रयोग कर दिया गया है, तो ये गलत है। यहाँ पे क्या प्रयोग हो जाएगा, हैज़ का प्रयोग हो जाएगा। अभी मैंने आपको जस्ट ऊपर वाले क्वेश्चन में बताया था, यहाँ पर जहाँ पर आपने देखा होगा कि यहाँ पे नॉर के बाद क्या लिखा था, सिंगुलर था, तो यहाँ पे सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया गया था। ठीक है, इस बात को अब याद कर लीजिए कि अगर ऐसा सेंटेंस आएगा तो हम पहले वहीं चेक करेंगे कि क्या आ रहा है। ठीक, नेक्स्ट, और पहले जोड़ी को चेक कर लीजिएगा कि नहीं इधर के साथ नॉर लगा है कि और लगा है, कभी-कभी और की गलती दे देता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। देखिएगा, you and I has know each other for the last six years, no error. बताइए इसमें कहीं गलती है या नहीं। फिर से पढ़ते हैं सेंटेंस को, you and I has know each other for the last six years या नो एरर। गलती है या नहीं आपको बताना है, है तो किस पार्ट में गलती है बताइए।
तो इसमें अगर हम गलती की बात करें तो पार्ट टू में गलती है। पार्ट टू में गलती कहाँ है? तो हैज़ में गलती, हैज़ नहीं होगा, यहाँ पे H A V E have का प्रयोग होगा। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि इसके सब्जेक्ट में आप देखेंगे you and I लगा हुआ है, ठीक है, एक से ज़्यादा की बात हुई है यहाँ पर, तो यहाँ पे हैज़ ना प्रयोग करके यहाँ पे हैव का प्रयोग होगा, H A V E have होगा। देखिए जहाँ तक अधिकतर मिस्टेक होती कहाँ है, देखिए जो पेयर वाले वर्ड होते हैं उसमें गलती होती है, या तो फिर वर्ब में मैक्सिमम गलतियाँ हो जाती हैं, ठीक है, या आर्टिकल्स में गलती हो जाती है कि द कहाँ लगेगा, ए और एन का प्रयोग कहाँ होगा, ये सब चीज़ें थोड़ा पढ़ लीजिएगा, नहीं पढ़े हो तो पढ़ लीजिएगा। देखिए इतना आपके पास टाइम नहीं था कि पूरा पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ाया जाए, तो उस वजह से बस शॉर्टली चीज़ों को बताया गया जहाँ से आपको पॉसिबिलिटी है एग्जाम में आने की। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं और आंसर दीजिएगा कि क्या होगा। देखिए my father has not heard from my younger brother who are abroad for over a month. तो इसके अकॉर्डिंग कहाँ पर गलती आ रही है? तो यहाँ पर गलती है आपके पार्ट सी यानी पार्ट थर्ड में। यहाँ पर आर की जगह क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसका प्रयोग करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़िए और इसका आंसर दीजिएगा कि क्या करेक्ट होना चाहिए। देखिएगा, he have been working in a bank in New Delhi for the past several months या नो एरर। बताइए इसमें गलती है या नहीं है, आपको बताना है। फिर से क्वेश्चन को पढ़िए, he have been working in a bank in New Delhi for the past several months या नो एरर। इसमें गलती कहाँ है आपको बताना है। देखिए अगर आपको ट्रांसलेशन आता होगा, आपने ट्रांसलेशन के रूल पढ़े होंगे तो आप इसको आराम से बता ले जाते हैं कि गलती कहाँ है। तो इसके पार्ट एक में ही गलती आपको दिख रही है, यानी पार्ट ए में गलती, क्या गलती, ही के साथ हैव का प्रयोग यहाँ नहीं होगा, यहाँ पे हैज़ का प्रयोग हो जाएगा। इतना तो ये कॉमन है, आपको पता होना चाहिए था, ठीक है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। The Arabian Nights have lots of interesting stories for young readers, no error. बताइए इसमें गलती है या नहीं। The Arabian Nights have lots of interesting story you young readers या नो एरर। इसमें कहाँ पे गलती है आपको बताना है, बताइए कहाँ पर गलती है। तो देखिए अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, यहाँ पे द अरेबियन नाइट्स जो है वो उसको प्यूरल में नहीं लेंगे क्योंकि ये स्टोरी का वो नेम है, तो यहाँ पर जो है आपका हैव नहीं होगा, यहाँ पे हैज़ का प्रयोग हो जाएगा। ये अक्सर रिपीट हो जाता है, सिमिलर ये सब कुछ चीज़ें ऐसी हैं ना कि सेम टू सेम यही आ जाते हैं एग्जाम में, सेंटेंस थोड़ा सा इधर उधर होगा बाकी वही आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर टू जो है मिस्टेक है, हैज़ नहीं होगा यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं और इसका आंसर दीजिएगा कि क्या होगा। देखिएगा, every man women and child are now इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, फिर से पढ़ते हैं, देखिएगा every man women and child are now aware of the terrible consequence of the habit of smoking. देखिए एक रूल होता है, आप कहीं भी देखेंगे जहाँ पे एवरी लिखा हो, ईच लिखा हो, प्रत्येक की बात होता है। और उसके बाद देखिए मैन, वुमेन एंड चाइल्ड, इसको आप प्लूरल नहीं समझेंगे, ये पूरा एक वचन यानी सिंगुलर फॉर्म में यूज़ हो रहा है, इस वजह से यहाँ आर नहीं इसका प्रयोग हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू जो है इनकरेक्ट है, इस वजह से यही करेक्ट होगा। जहाँ जहाँ मैंने इनकरेक्ट बोला है मतलब वही ऑप्शन आपका सही होगा। सेंटेंस करेक्शन में यही तो होता है, जहाँ पे गलती है वही आपका ऑप्शन सही होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देना है आपको, बताइएगा कि कौन सा सही होगा। देखिए जो आपका एग्ज़ाम है वहाँ पर ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ इंग्लिश ही दिखाना है कि आपको नॉलेज है कि नहीं। बाकी जो एग्ज़ाम होते हैं जैसे बैंकिंग के, एसएससी की, वहाँ पर इंग्लिश की जो क्वेश्चंस आते हैं वो थोड़े टिपिकल और टफ होते हैं। आपके लिए उतना टफ नहीं है, जैसा आप जिस तरीके का यहाँ फॉर्मेट देख रहे हैं ऐसा आएगा, इससे ईजी आ सकता है, इससे टफ नहीं आएगा अगर सेंटेंस करेक्शन आया तो। ठीक है, आप देख लीजिएगा तो ऐसा ही आएगा, क्योंकि आप लोग एग्ज़ाम देंगे तो देखेंगे कि कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो ज़्यादातर देख रहे हैं आपकी जो गलतियाँ हो रही हैं वर्ब में ज़्यादा गलती समझ में आ रही है, तो उसको थोड़ा सा एक बार देख लीजिएगा, बताइएगा अगले क्वेश्चन का आंसर। देखिएगा Metal's days have been made into a film, तो देखा जाए तो यहाँ पर इसको जो मेटल्स डे है इसको सिंगुलर फॉर्म में ट्रीट किया गया है, तो यहाँ पे हैव का प्रयोग नहीं होगा, तब यहाँ पे हैज़ का प्रयोग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर टू गलत है, इस वजह से यही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर देना, देखेंगे Swift Gulliver's travels have been read by me, तो ये पुस्तक का नाम चूंकि दिया है, अपोस्ट्रॉफी इसका प्रयोग किया गया है, तो यहाँ पर जो है क्या हो जाएगा, हैज़ की जगह, सॉरी हैव की जगह हैज़ का प्रयोग होगा। ऑप्शन नंबर टू जो है इनकरेक्ट है, यानी वही करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन का आंसर। देखिए neither he nor his father is interested in joining the party, बताइए कि क्या हुआ। नो एरर है, मतलब फिर से सुनिएगा, neither he nor his father is interesting is joining the party, या नो एरर, बताइए क्या होगा सेंटेंस। देखिए मैंने आपको बताया था कुछ ही जगह पे गलती आती है, तो यहाँ से समझिएगा, देखिएगा, देखिए नेदर के साथ तो नार का प्रयोग बिल्कुल सही है, ये होता है। इसके बाद देखेंगे हिज फादर, मतलब ये सिंगुलर प्रयोग हुआ था, इज़ भी सिंगुलर है, तो मतलब ये दोनों ये सब करेक्ट है, तो इसका मतलब ये सेंटेंस में कोई करेक्शन नहीं है, नो एरर। ऑप्शन नंबर पाँच। तो उस क्वेश्चन का आपको आंसर समझ में आ गया होगा कि ये इसमें जो नो एरर है क्यों है। पहले जब भी आप कोई सेंटेंस सॉल्व करिएगा तो देख लीजिएगा जो मेन पेयर वाले तो क्वेश्चन नहीं है, अगर पेयर वाले हैं अगर वो सही है तो वहाँ गलती नहीं है। फिर उसके बाद वर्ब को चेक करिएगा, वर्ब में गलती है कि नहीं। जैसे मैंने भी बता दिया कुछ चीज़ें कि आइदर नाइदर कुछ भी लगा हो उसके साथ और नॉर जो भी चीज़ लगी होती है उसके बाद जो आने वाला जो भी आ, आप देखेंगे उससे जुड़ा हुआ रहेगा वो देखिएगा कि वो सिंगुलर है या प्लूरल, जो होगा उसके अकॉर्डिंग हमारा वर्ब का प्रयोग हो जाता है। इसी तरह से ईच एवरी अगर लगा होता है तो अगर वो सिंगुलर फॉर्म में, अगर प्यूरल आपको लग रहा होगा तो भी वो सिंगुलर में ही ट्रीट होता है, ठीक है। इस तरीके के कुछ इंपॉर्टेंट रूल होते हैं जो कि छोटे छोटे सेंटेंसेस में प्रयोग होते हैं और वहीं पे मिस्टेक होती है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर दीजिएगा कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। देखेंगे, children likes to eat chocolates rather than sweets या नो एरर। बताइए इस सेंटेंस में गलती है या नहीं, अगर गलती है तो कहाँ गलती है। तो उसमें गलती है पार्ट टू में। पार्ट टू में गलती कहाँ है, इसी वर्ब में। वर्ब में कहाँ, लाइक्स, लाइक्स नहीं रहेगा यहाँ पे, क्योंकि चिल्ड्रन, चिल्ड्रन क्या है, ये बहुवचन है यानी प्यूरल नंबर है हमारा, तो प्यूरल नंबर के साथ हमें वर्ब भी प्यूरल चाहिए। अब आपको लग रहा होगा ये तो लाइक्स लिखा है, ये हो सकता है कुछ को ना पता हो तो बता दूँ कि देखिए जब हमारे वर्ब होते हैं, जैसे लाइक है तो लाइक आपका जो है L I sorry K E लिखा है लाइक, तो ये सिंगुलर में सॉरी ये प्यूरल में ट्रीट होगा। अपने इसमें ई यस लगा दिया जैसे ही, तो वो हमारा क्या हो जाता है, सिंगुलर में हो जाता है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है, हम लोगों ने शुरू से पढ़ा है कि कोई वर्ड है उसमें जैसे अगर कोई नाउन है, नाउन के बाद यस या यस लगाने से वो बहुवचन बन जाता है। जैसे बॉय है बॉयज़ हो गया, तो लड़का से लड़कों हो गया, तो ये छोटी क्लासों में पढ़ाए जाते थे। लेकिन जैसे वर्ब है, जैसे आप पढ़ते हैं जब भी आप यूज़ करते हैं जैसे लाइक और फिर लाइक सी का यूज़ कर दिए, तो लाइक जो है आपका ये आपके प्यूरल फॉर्म में यूज होगा, जबकि लाइक्स अगर हो गया तो सिंगुलर ट्रीट होगा। इसी वजह से यहाँ पे ये गलती है, यहाँ लाइक्स नहीं होगा, लाइक का प्रयोग होगा। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट है इसके अनुसार कि ये आपका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन का आंसर देना है आपको, unless you works hard you can not succeed या नो एरर। बताइए कहाँ गलती है। तो मैंने आपको बताया था कभी-कभी जब अनलेस अनटिल वाले जो वाक्य आते हैं, सेंटेंस आते हैं, उसमें यही फर्स्ट आपके जो सेंटेंस रहेगा उसी में नॉट का या कोई निगेटिव वर्ड का प्रयोग कर देता है, वर्ड का, तो वो सेंटेंस गलत हो जाता है, क्योंकि डबल निगेटिव एक साथ प्रयोग नहीं करेंगे। फिलहाल इसमें ये गलती तो नहीं है, तो आखिर गलती है कहाँ, उसको आपको चूज़ करना है और बताना है कि गलती कहाँ पर है। तो अगर हम इसके अकॉर्डिंग अगर गलती देखते हैं तो इसके जो है पार्ट टू में गलती है। पार्ट टू में गलती क्यों है, यहाँ पर भी देखेंगे आप, यहाँ पर भी वर्क्स का प्रयोग कर दिया गया है, जबकि यहाँ यू, यू क्या है आपका, you singular होता है या प्यूरल, तो आपका जो है जो आपका यू होता है इसको हम लोग प्यूरल वर्क, प्यूरल काउंट करते हैं कि ये प्यूरल सब्जेक्ट है आपका, ठीक है, प्यूरल प्रोनाउन है ये। तो इसका जब हम प्रयोग करेंगे, इसके साथ कोई वर्ब लगाएंगे तो हमारी प्यूरल होनी चाहिए। इस वजह से यहाँ वर्क्स की जगह पे क्या हो जाएगा, वर्क होगा, जैसे अभी ऊपर हमने लाइक, लाइक्स की जगह लाइक किया था, ठीक है। अगले क्वेश्चन को का आंसर देना है आपको, पढ़िए और आंसर दीजिएगा। The climate of this place do not suit me, no error. बताइए गलती है या नहीं है, इसको आपको बताना है। फिर से सेंटेंस को पढ़ रही हूँ, बताइए आंसर कि the climate of this place do not suit me, गलती है या नहीं बताइए।
देखिए इस इसके जो है पार्ट थ्री में गलती है। गलती क्यों है? यहाँ पे डू नॉट नहीं डज नॉट होगा। डज नॉट क्यों होगा? क्योंकि द क्लाइमेट है तो मतलब ये सिंगुलर फॉर्म में यूज़ हो रहा है द क्लाइमेट, इसी वजह से इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर डज का प्रयोग हो जाएगा, इसलिए पार्ट थ्री जो है गलत है, इसलिए वो आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देना है आपको, बताइएगा कि क्या सही होगा। देखिएगा, the director along with the staff members were present for the annual day celebration, no error. बताइए इसमें क्या सही होगा। The director along with the staff members were present for the annual day celebration, सब कुछ सही है तो नो एरर बताइए, बाकी अगर गलती है तो बताइए किस पार्ट में गलती है। उम्मीद कर रहे हैं जो हम क्वेश्चन अगर आपको नहीं भी आ रहे होंगे सॉल्व करते समय रूल आपको कंफर्म होते जा रहे होंगे, अगर अब ऐसा दोबारा आपके पेपर में आया तो आप सही करेंगे। देखेंगे इस पार्ट में कहाँ गलती है, तो इस पार्ट में अगर हम देखते हैं तो आपकी गलती इसमें है आपके पार्ट थ्री में। यहाँ पे वेयर नहीं रहेगा, यहाँ पर क्या वर का प्रयोग ना करके वास का प्रयोग होगा। क्यों होगा देखेंगे आप कि द डायरेक्टर, द डायरेक्टर क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसके अनुसार यहाँ पर यूज़ होगा, इस वजह से, ठीक है। तो जब भी आप कोई वर्ड एलांग विथ के साथ जुड़ा होता है, ये जान लीजिएगा विथ एलांग विथ इन सब के साथ जुड़ा होगा, तो जो सब, सबसे पहला वाला सब्जेक्ट होता है उसी के अनुसार वर्ब का प्रयोग होगा। तो इसके अनुसार अगर हम यहाँ वर्ब का प्रयोग कर रहे हैं तो यहाँ पर वेयर नहीं, वर नहीं, यहाँ पे वास का प्रयोग होगा, इसलिए ऑप्शन नंबर थ्री में गलती, इसलिए वो क्वेश्चन, सॉरी वो आंसर आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करिए और आंसर दीजिएगा, बताइए कि क्या सही होगा। If you follows my instructions you will get a suitable reward for that, या नो एरर। फिर से क्वेश्चन पढ़ रही हूँ, आंसर बताइएगा कहाँ गलती है। If you follows my instruction you will get a suitable reward for that, या नो एरर। बताइए कहाँ गलती है। देखिए अगर इस सेंटेंस में गलती की बात करें तो पार्ट वन में गलती, पार्ट वन में वाज नहीं वेयर होगा। अब आप कहेंगे यहाँ तो आई लगा हुआ है तो फिर क्यों होगा, तो देखिए ये सपोज, सपोज वाला सेंटेंस है, इसे सपोज करें माना जा रहा है, तो उसके साथ जब भी इफ़ का प्रयोग होता है उसके साथ जो वर्ब यूज़ करते हैं हमेशा हम लोग प्लूरल यूज़ करते हैं, इस वजह से यहाँ पर क्या हो जाएगा, वेयर का प्रयोग होगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़िए और इसका आंसर दीजिएगा। देखिएगा, my father in law who live in Mumbai has come to stay with us, no error. बताइए इसमें गलती है या नहीं, अगर है तो बताइए कहाँ गलती है। फिर से सुन लीजिए, my father in law who live in Mumbai has come to stay with us. बताइए कहाँ गलती है, अगर गलती है तो कहाँ, नहीं तो बताइए नो एरर। देखिए यहाँ पर गलती कहाँ है, पार्ट टू में गलती है, यहाँ लिव नहीं लिव्स हो जाएगा। लिव्स क्यों होगा, क्योंकि ये जो आपका रिलेटिव प्रोनाउन है इसके पहले क्या प्रयोग किया गया है, फादर इन लॉ। तो ये जब हमारा जो है सिंगुलर है, इस वजह से यहाँ पर भी सिंगुलर वर्ब होगा, इसलिए यहाँ पे पे जो है लिप्स का प्रयोग कर दिया जाएगा, तो ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देना है, बताइएगा each girl was given a bunch of flower which pleased them very much. फिर से सुनिएगा, each girl was given a bunch of flowers which pleased them very much या नो एरर। बताइए इसमें मिस्टेक है, अगर है तो कहाँ है, बताएंगे आप सभी। देखिए अगर इस क्वेश्चन की बात करें कि ईच गर्ल, मैंने भी आपको बताया था ईच एवरी कुछ भी लगा होता है उसके बाद हम लोग उसको सिंगुलर ट्रीट करते हैं, उसके बाद वर्ब सिंगुलर आती है, तो यहाँ के अकॉर्डिंग ये वाज बिल्कुल सही है, इसका मतलब इस सेंटेंस में कोई गलती नहीं है, तो नो एरर हो जाएगा, ठीक है। ज़बरदस्ती एरर खोजने की कोशिश मत करिएगा, कभी कभी क्या होता है नो एरर वाला भी ऑप्शन सही होता है और हम लोग के दिमाग में होता है नहीं हमें तो गलती खोजनी है, ना होते हुए भी गलती दिखने लगती है, होता है ना, कहा जाता है ना कि जो दिखो दिखेंगे आप, जो देखना चाहेंगे वही दिखता है, ठीक है, तो वही चीज़ है यहाँ पर। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। Vinay was happy that Mukesh and his sister was going on the same train next day. बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। फिर से सुनिएगा, Vinay was happy that Mukesh and his sister was going on the same train next day या नो एरर। तो कहाँ गलती है इसमें, अगर इसमें गलती देखना चाहें हम तो इसकी जो है गलती आ रही है, देखिए यहाँ पर गलती अगर बात करें तो यहाँ पर गलती है ऑप्शन नंबर टू में गलती है, वॉज नहीं यहाँ पर वेयर का प्रयोग हुआ, क्यों, क्योंकि यहाँ दैट का प्रयोग हुआ है, लिखा है ना Vinay was happy that Mukesh and his sisters, मतलब यहाँ पे प्लूरल का जो है भाव है, इस वजह से यहाँ पे वाज नहीं वेयर का प्रयोग कर दिया जाएगा। तो मैंने इसमें आपको सेंटेंस करेक्शन के लगभग ट्वेंटी टू लगभग क्वेश्चन अटेम्प्ट कराए होंगे। आप लोगों ने देखा कि आपने कितने क्वेश्चन किए हैं। इसी तरीके का फॉर्मेट आएगा अगर सेंटेंस करेक्शन से आ रहा है। बताइएगा ज़रूर आपने कितने क्वेश्चन सही किए और आपको ये समझ में आया या नहीं। अगर दिक्कत लग रही होगी तो दोबारा इसको देख लीजिएगा, एक बार से ज़्यादा समझ में सब कुछ आ जाएगा। बाकी जो प्रीवियस ईयर में मैंने वीडियोस दिए थे, अगर ना पढ़े हो गए अभी तक आप लोग कहीं से भी, अगर पहले से पढ़ रखा है तो ज़रूरत नहीं है, नहीं पढ़े तो एक बार रिवीजन में ले लीजिएगा दोबारा से। वीडियो को स्पीड इंक्रीज़ करके आप लोग पढ़ लिया करिए ताकि आपका टाइम थोड़ा सा सेव हो जाए, ठीक। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, नेक्स्ट सीरीज के साथ हम फिर मिलेंगे आपके साथ। जय हिंद।